हाय फ्रेंड्स, Janmashtami स्पेशल आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कृष्ण जी के प्रिय भोग कोकोनट की लड्डू रेसिपी। इसे बनाना है बहुत ही आसान, बस दो इंग्रेडिएंट्स लगता है इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं।
तो लड्डू को बनाने के लिए हमें चाहिए नारियल, और नारियल को मैं यहाँ पे मिक्सी में ग्रेट कर ली हूँ। तो चलिए अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें ऐड करेंगे 250 ग्राम गुड़। साथ में जो नारियल हम लोग ग्रेट करके रखे थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब गैस का फ्लेम लो में रख के ही नारियल और गुड़ को हमें पका लेना है। यहाँ पे गुड़ जब तक कि ना हमारा मेल्ट हो जाए तब तक हमें लगातार इसे चलाते रहना है। और फ्रेंड, नारियल के लड्डू बनाने का परफेक्ट माप है, एक नारियल में आपको 250 ग्राम गुड़ लेना है, लेकिन आप इसमें कोई भी गुड़ का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से गैस का फ्लेम लो में रख के ही कंटिन्यू इसे चलाते रहना है। यहाँ पे हमारा जो गुड़ है ये अच्छी तरह से नारियल के साथ मिक्स हो गया है और इसे लगातार चलाते हुए जब हम लोग देखेंगे कि नारियल एक जगह में इकट्ठा हो रहा है, ये जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। और देखिए यहाँ पे लड्डू भी बन रहा है, तो ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अब गैस ऑफ करके गर्मा गर्म इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे मैं ली हूँ काजू। अब ये जो नारियल का मिक्सचर है ये गरम ही हम लोग को पका लेना है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा इसे गोल करके थोड़ा गैप कर लेंगे बीच में, और ये जो काजू है इसे हम लोग बीच में भर के इस तरह से मोड़ लेंगे। फ्रेंड, इसे गरम गरम ही हमें पका लेना है, नहीं तो हमारा जो लड्डू है वो नहीं बनेगा। इसे आप छोटे बड़े अपने पसंद के हिसाब से शेप दे सकते हैं। तो इस तरह से और एक बना के हम दिखाते हैं। और फ्रेंड, ये जो लड्डू है इसे आप बना के फ्रिज में एक महीना के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे लड्डू को बना के हम रेडी कर लेंगे। और एक नारियल से आप 20 से 25 को लड्डू बना सकते हैं। इससे पहले भी मैं आप लोग के साथ बहुत सारे नारियल के मिठाई भी शेयर कर चुकी हूँ। मैं उसका लिंक आई बटन में ऐड कर दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो के एंड में आप उसे चेक कर सकते हैं। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आएगा। तो इस तरह से सारे लड्डू को हम बना लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे काजू पाउडर। तो यहाँ पे मैं काजू को रोस्ट करके उसका पाउडर बना ली हूँ। अब इस नारियल के ऊपर से इसे हम छिड़क देंगे। इसके अलावा लड्डू को बनाने के बाद आप काजू के पाउडर से इसे कोट करके भी रख सकते हैं। सो फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये लड्डू रेसिपी आप सबको पसंद आया होगा। आप लोग भी इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.